हेलो विवर्स तो आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे बैंट एनिसन को एंड इसकी स्टार्टिंग हम इसके हैड से करेंगे एंड सबसे पहले हम इसके हेर्स को बनाएंगे तो कुछ इस तरह से आप इसके हेर्स को बनाईए एंड यहां विससे आपको इसके hairs को इसके forehead पर रखना है और हाँ यह दिया पुमारे चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आने वाली सभी ड्रॉइंग की notification मिल सकें तो यहां पर हमने hairs complete कर लिये हैं अब इसके ears से दोनों side को आगे बिढ़ा कर आपको इसके face को complete करना है अब एक ball point pen की help से इसके facial expression बना दीजिए including his eyes, eyebrows, nose and his mouth and eyes के side पर आपको इसको burn नहीं करना है side से आपको इसको खुला ही रखना है यानि open ही रखना है ये drawing को थोड़ा realistic look देता है और यदि आपने ये animation देखी होगी तो आपको पता होगा कि ये किस तरह से दिखता है and यहां से आप इसकी neck को बनाएए and ये इसकी collar है यानि कि जो इसने t-shirt पहनी होई होती है न वो यहां से आप इसकी waist तक की body को complete कीजिए and हाँ आपको इसकी jacket को भी बनाना है जो किसने पहनी होती है तो यहां से हम सबसे पहले इसकी left arm को बना लेते हैं इस पर आप कुछ इस तरह से silver tail दिखा सकते हो drawing को थोड़ा realistic दिखाने के लिए and आप सभी लोग जाते होंगे कि इसने अपनी हदेली पर एक device पहना होता है जिससे कि यह alien में evolve हो जाता है तो कुछ इस तरह से आप इसके omni tricks को बना दीजिए अच्छा यदि आपको इन में से कोई alien पसंद है आपका कौन सा alien favorite है तो आप comment में हमें बता सकते हो यदि मैं आपनी personally बात करूँ तो मुझे बिक्चिल बहुत पसंद है तो यहाँ पर हमने right arm, left arm को complete कर लिया है and यहाँ से आप इसकी jacket को बनाएए तो यह हमने jacket complete कर लिया है अब हम इसकी legs को बनाएगे आपको drawing के format को कुछ इस तरह से रखना है कि ऐसा लगना चाहिए कि इसने एक foot को आगे रखा है और दूसरे को पीछे तो कुछ इस तरह से आप इसकी left leg को बनाएए and यह इसका shoe and इसे आप कुछ इस तरह से बनाएए and जिस तरह से कि हमने इसकी leg को पीछे के और दिखाना है तो इसी तरह से आप इसकी right leg को भी बना दीजिए and यह इसका shoe इस पर भी आप सिल्वटे दिखा सकते हो यानि कि इसकी pen पर थोड़ा इसे real दिखाने के लिए and यहाँ पर हमने इसकी right arm नहीं बनाई है तो चलिए उसे भी बना लेते हैं और यदि आपके पास कोई suggestion है तो आप comment में हमें बता सकते हो कि हमें कौन सी drawing next में बनानी चाहिए and आप लोग जानते हो कि जहाँ इसकी heart की side होती है वहाँ पर एक 10 का logo होता है यानि की number 10 का तो आपको कुछ इस तरह से बना देना है and यहां से आपको इस पर line लगानी है तो हमने इसकी outline को complete कर लिया है अब हमें इसमें color fill करने है तो यहां पर मैंने इसे color fill किया है and इसके लिए मैंने watercolor की help ली है तो आप भी इसे color कर दीजे यदि आपको कोई मुश्किल आ रही है तो आप comment में मुझे बता सकते हो and यहां पर हमने इसे complete color कर दिया है आप इसमें shading मी दिखा सकते हो यदि आपके वीडियो पसंद आई तो इसे like कीजेगा यदि आपके कोई suggestion है तो आप हमें बता सकते हो कि हमें next में considering मनानी चाहिए and कुछ इस तरह से यह लग रहा है ना जिस तरह से आपने picture में देख रहे हो यदि आपको पसंद आई तो इसे like कीजे मिलते हैं next video में तब तक के लिए goodbye and take care thank you for watching